अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं ना बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ क्योंकि कल जो है ना मेरे वन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए थे और ये सब ना आप सब लोगों की वजह से हुआ है। आप लोगों ने मेरी वीडियोस को पसंद किया, मेरी वीडियोस को सपोर्ट किया, आप लोगों ने मेरे चैनल को सपोर्ट किया और मैंने वन मंथ में अपना जो है वो वॉच टाइम भी कंप्लीट किया है और अपने सब्सक्राइबर भी कंप्लीट किए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और जितना भी मैं अल्लाह पाक का शुक्र अदा करूँ ना उतना ही कम है, क्योंकि ये मेरा दूसरा चैनल था और इस चैनल से ना मुझे बहुत बहुत ज़्यादा ही खुशी मिली है। और जो मैंने पहला चैनल बनाया था ना उससे तो मैं बहुत ही डीमोटिवेट हुई थी और उसमें मैंने आठ नौ महीने मेहनत भी की थी और उस पर मुझे कोई अच्छा रिज़ल्ट नहीं मिला। हाँ, इस चैनल पर माशाल्लाह से मुझे आ, बहुत ज़्यादा खुशी मिली है क्योंकि इस चैनल ने मेरे बहुत ही जल्दी ग्रो की है और ये सब आप लोगों की सपोर्ट से हुआ है। खैर जी, आप सबका thank you. और जी यहाँ पर जी हमने जाना था बाहर और मैंने अपने कपड़े निकाल लिए थे और अपना जो है ना साथ में उसका स्टॉलर और पजामा भी मैच कर लिया था कि उसके साथ कौन सा पहनूं। और फिर यहाँ पर जी छोटे साहब का हाथ मुँह धो के आ गई थी, इसको जो है ना मैं कर दूँगी रेडी। आप सबके कमेंट्स मैं पढ़ती हूँ और जो मुझे जीमेल पर आपके कमेंट्स आते हैं वो भी मैं आपके पढ़ती हूँ और उन पर भी मैं बहुत जल्द वीडियो बनाऊँगी। बस ये है कि आजकल बच्चों के चाचू आए हुए हैं यूके से और बस फिर हमारा जो है ना आजकल फुल घूमना फिरना, खाना पीना, कुकिंग वगैरह और इसी चीज़ में मैं लगी रहती हूँ। किचन में भी काफ़ी टाइम लग जाता है और जैसे ही वो चले जाएंगे तो इंशाल्लाह फिर जो है ना आप सबकी रिक्वेस्ट पर वीडियो बनाऊंगी। अभी भी मेरे पास काफ़ी वीडियो जो है ना वो शूट की हुई कह लें कि दो तीन पड़ी हैं। बस ये है कि मुझे एडिट करने का टाइम नहीं मिलता और एडिट करना फिर वॉइस ओवर करना, तो इसी चक्कर में जो है ना मेरी वीडियो डिले हो जाती है। असल में वीडियो एडिट तो मैं कर लेती हूँ लेकिन जो वॉइस ओवर करना होता है ना वो बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे लिए, क्योंकि दिन में भी बच्चे फुल टाइम शोर कर रहे होते हैं और अभी हैं भी छोटे, उनको बंदा मना भी नहीं कर सकता। और फिर सोचती हूँ कि रात को इनको सुला के करूँगी वॉइस ओवर, और फिर ये होता है कि मैं ख़ुद भी इतना थक जाती हूँ पूरा दिन और फिर मैं भी सो जाती हूँ। इसलिए मैंने शुरू से ही डिसाइड किया था कि मैं एक दिन छोड़ के वीडियो अपलोड किया करूँगी ताकि मैं इस तरह आराम से एक दिन में वीडियो को एडिट कर लूँ और रात को जो है फिर मैं वॉइस ओवर कर लूँ। इस तरह जो है वो मेरे लिए इजी हो जाता है, वरना तो टेंशन ही लगी रहती है कि अगले दिन वीडियो अपलोड करनी है। हाँ जी, इधर चलाते हैं साइकिल, बाहर चलाते हैं ना मेरा बेटा। हाँ और यहाँ पर हो रही थी जी बड़े साहब की लाडियाँ, वो जो है अपनी साइकिल लेके अंदर आया हुआ था। आजकल ना दोनों भाई इतने ज़्यादा लड़ते हैं ना साइकिल से, पहले बड़ा चलाता नहीं था, एक साल हो गया लिए हुए, अब जो है ना छोटा चलाता तो नहीं है लेकिन ऊपर चढ़ के बैठ जाता है बस, फिर दोनों भाई बहुत ही ज़्यादा फाइट करते हैं। और यहाँ पर जी छोटे साहब को मैंने पैम्पर भी लगा दिया है और उसको लोशन भी लगा दी है, बॉडी पर पाउडर वगैरह लगा के, तो बस जी इसको मैंने कर देना है रेडी, क्योंकि आज ये लोग जा रहे हैं डिनर पर। और मतलब आ, मतलब आज नहीं, इस वीक में तो हम तीन से चार बार बाहर गए हैं और हमने डिनर भी बाहर किया है, क्योंकि इनके चाचू आए हुए हैं तो फिर हमने ज़्यादा बाहर ही जाके खाना खाना होता है, तो बस इनके भी जो है मोजे लगी हुई हैं, वरना नॉर्मल रूटीन में तो हमने सिर्फ वीकेंड पर ही बाहर जाना होता है। तो यहाँ पर जी छोटे को मैं बना रही हूँ न्यू शर्ट, और ये इनकी फूफो ने लेके भेजी थी, और दोनों भाई ना इसके ऊपर लड़ रहे थे कि बड़े ने कहा है मैंने पहननी है और छोटे ने कहा है कि मैंने पहननी है। कल ही मुझे एक कमेंट आया था कि मैं अपने बच्चों की ख़तने जो है ना उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो वो मैं अभी आपको बता देती हूँ कि मैंने अपने दोनों बच्चों की ख़तने जो है ना वो कराची से कराई थी, क्योंकि छोटे की पैदाइश कराची की है और बड़े की जो है वो मुल्तान की है। लेकिन मैंने इसकी ख़तने करवाई थी जब बड़ा एक साल का हो गया था उस टाइम कराई थी, थोड़ा उस टाइम ये वीक था और मेरे हस्बैंड भी दुबई में थे, तो वो कहते थे कि अभी नहीं कराओ, उनकी वजह से फिर डिले हो गया था। क्योंकि छिले तक मैं अपनी अम्मी की तरफ रही थी और अम्मी अब्बू की बहुत कोशिश थी कि मैं छिले के अंदर ही इसकी खतने करा लूँ ताकि जल्दी से ठीक हो जाए, छोटे बच्चे की वैसे भी जल्दी ठीक हो जाती हैं। लेकिन मेरे हस्बैंड कहते थे कि कराची जाके करवाना, और फिर जब मैं कराची आई तो मैं अकेली थी और फिर मुझे डर लगता था कि मैं ख़तने कराऊंगी, ये बीमार ना हो जाए, इसको फीवर ना हो, ये रोए ना, और इसी डर में मैंने कहा कि जब अम्मी मेरे पास आएंगी तो फिर मैं कराऊंगी। और फिर जब अम्मी आई तो उस टाइम तक फिर मैं दुबई आ गई थी, और फिर मेरे हस्बैंड ने कहा कि हम दुबई से करा लेंगे। और दुबई में दुबई में आने के बाद हमने दिन भी डिसाइड कर लिया, और फिर जब टाइम आया तो मेरे हस्बैंड कहते हैं कि नहीं, मुझसे इसका रोना जो है वो नहीं देखा जाएगा, तो तुम जो है ना वो पाकिस्तान से जाके करवा लेना। और जब मैं पाकिस्तान गई थी तो उस टाइम फिर मेरा सिक्स सेवन मंथ छोटे बेबी का चल रहा था, तो फिर मैंने डिले कर दिया, मैंने कहा नहीं मैं इसकी केयर ठीक से नहीं कर पाऊंगी। फिर ये हुआ कि जब छोटे की डिलीवरी हुई ना, छोटे के साथ ही फिर मैंने बड़े की भी खतने करवा दी थी, तो दोनों की खतने जो है ना वो तीन दिन में ही ठीक हो गई थी। खतने करने के बाद डॉक्टर ने खुद ही हमें डायपर लगा के ना इनको बाहर दिया था बच्चों को, तो मैंने इनको खतनों के बाद डायपर ही लगाया था और तीसरे दिन में ही दोनों की खतने बिल्कुल ठीक हो गई थी। यहाँ पर मैं दिखा रही थी वॉशरूम के, उसमें देखें क्या हाल हो रहा है। जब जाए ना अंदर पूरा वॉशरूम पानी से भीगा होता है और इतनी ह्यूमिडिटी है क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा है ना, और वॉशरूम को जब भी हम जाके खोलते हैं ना तो आजकल यही हाल होता है।
बच्चों को रेडी करके तो बस यहाँ पर मैं भी रेडी हो गई थी और मैंने पहना था आज ये अपना फेवरेट ड्रेस और कुछ दिन पहले ही मैं लेके आई थी, लेकिन मुझे इसको पहनने का टाइम ही नहीं मिला, तो आज मैंने ये पहना था। इसका कलर मुझे इतना ज़्यादा पसंद आया कि मैं बता नहीं सकती हूँ। और दूसरी बात, इसकी फिटिंग बिल्कुल परफेक्ट आई थी कि जैसे मैंने अपने ही साइज़ का स्टिच करवाया हो। और इसके साथ फिर मैंने वाइट गोल्डन चूड़ियाँ पहन ली थी और साथ में आज वाइट नेल पॉलिश भी लगाई थी, जो कि बहुत ही सदियाँ हो गई हैं मुझे वाइट नेल पॉलिश लगाए हुए। तो बस जी यहाँ पर फिर हम सीधा आ चुके थे मॉल और हम आए थे दुबई फेस्टिवल सिटी, क्योंकि यहाँ पर एक काम भी था हमें। तो बस फिर हमने कहा कि यहीं चलते हैं और बच्चों को भी थोड़ा घुमा फिरा लेंगे। और ये इतनी प्यारी ज्वेलरी है ना, जब भी मैं आती हूँ ना तो इसको मैं ज़रूर देखती हूँ। और ये नेकलेस ना मुझे बहुत ही पसंद है। और उस उसके बाद हम लेके जा रहे थे बच्चों को प्ले एरिया के, थोड़ा सा ये खेल लें, फ़न वगैरह कर लें। और हम भी घर से थोड़ा जल्दी निकल आए थे कि पहले थोड़ा बच्चों को जो है वो प्ले एरिया ले जाएंगे और ये भी खेल लेंगे और उसके बाद जब तक हमें भूख भी लग जाएगी तो फिर जो है ना हम डिनर पर चले जाएंगे। क्योंकि हम ना बच्चों को अक्सर दुबई फेस्टिवल सिटी लेके आते हैं। यहाँ पर ना बच्चों के लिए काफ़ी एक्टिविटी होती है, काफ़ी यहाँ पर प्ले एरिया भी बने हुए हैं और इतना रश भी नहीं होता। हमारा जो फेवरेट है ना वो प्ले लैंड है। पहले जब हम आते थे तो यहाँ पर आते ही हम कार्ड ले लेते थे और कार्ड अभी भी हमारे पास है, लेकिन जो है वो वेस्ट ही जाता था। और अभी जो है ना इनकी स्लाइड चल रही होती थी गाड़ी में, कार्ड जो है अभी इनका मुकम्मल नहीं होता था और ये जो है ना उतर के भाग जाता था शाहजैन। तो बस इसलिए अब जो है ना हम कार्ड यूज़ नहीं करते हैं, बस अभी इनको इतना पता भी नहीं है राइड से लेने का। तो ऐसे ही ये बस खाली बैठ के ना गाड़ियों के ऊपर खुश हो जाते हैं, कभी उसके ऊपर कभी उसके ऊपर, बस इनका जो है ना यही फ़न होता है। अच्छा, ये सब कुछ ना बड़े बच्चों के लिए है। अंदर जो है ना वो छोटे बच्चों का भी बना हुआ है। वहाँ पर पहले हम जब शाहजन छोटा था, मेरा छोटा बेटा भी छोटा था, तो फिर हम टिकट लेते थे और वहाँ छोटे बच्चों के लिए ना काफ़ी एक्टिविटी है अंदर और वहाँ पर फिर छोटे बच्चे आराम से खेल सकते हैं। लेकिन अभी ये दोनों माशाल्लाह से भाग दौड़ करने वाले हो गए हैं, तो अभी हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ती है टिकट लेने की, क्योंकि ये रुकते ही नहीं है, बस ये भागते ही रहते हैं, चलते ही रहते हैं अपनी मस्तियों में। बच्चों ने काफ़ी मस्तियाँ कर ली थी और उसके बाद फिर हम आ गए थे रेस्टोरेंट पर, क्योंकि अब जो है ना वो शदीद वाली भूख लग रही थी, क्योंकि मैंने सुबह का नाश्ता किया हुआ था और फिर मैंने लंच भी नहीं किया था, बस वाटरमेलन खाया था और अब ना मुझे बहुत ही ज़्यादा भूख लग रही थी और यहाँ पर ना खाने का वेट हो रहा था। आज हम आए थे बैठक रेस्टोरेंट पर और यहाँ पर ना हम फर्स्ट टाइम आए थे और इनकी वीडियो जो है ना मेरे ख्याल से मेरे हस्बैंड ने कहीं टिकटॉक पर देखी थी खाने की, कि बहुत ही अच्छी लग रही थी, तो फिर हम यहाँ पर आए थे। इनकी मेरे ख्याल से स्पेशल जो है ना वो आ, नल्ली, हाँ नल्ली कहते हैं कि वो फेमस है। तो यहाँ पर फिर हमारा खाना आ गया था। मेरे फेवरेट तो आ गए थे कबाब और मेरा इनको देख के ना मुंह में पानी आ रहा था। और यहाँ पर नल्ली और राइस मंगाए थे और मुझे ना ये कबाब बहुत ही ज़्यादा पसंद है। बस मेरा तो दिल करा था कि मैं जल्दी से खा लूँ, क्योंकि मैंने सबसे पहले खाए भी यही कबाब थे।
अच्छा, ये इन्होंने बटर के अंदर सर्व किए हुए थे और यकीन माने ना बहुत ही टेस्टी थे और बहुत ही मज़ा आया। और उसके बाद जो है ना फिर हमारा दम पुख्ता आ गया था और इसकी इतनी मज़े की खुशबू आ रही थी माशाल्लाह से। ये भी बहुत ही मज़े का था, बहुत ही टेस्टी था और इनकी सर्विस भी बहुत अच्छी थी, इनका खाना भी बहुत अच्छा था। अच्छा, मुझे ना इसी तरह के खाने पसंद है और जब मुझे मेरे फेवरेट खाना मिल जाए ना खाने को तो फिर ऐसा लगता है कि मेरी ईद हो गई है। फिर मुझे ऐसा लगता है कि मेरा पेट तो भर गया है लेकिन मेरा दिल नहीं भरता। माशाल्लाह बहुत ही मज़े का खाना था। अभी जी हम अपने खाने को एंजॉय करेंगे। और ये था मेरा आज का व्लॉग। आई होप कि आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को भी सब्सक्राइब करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।